नमस्कार, मैं नरेंद्र वर्मा, स्वदेश न्यूज की खास पेशकश में आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं, आदमी जिंदगी भर कमाता है और बुढ़ापे के लिए जो संपत्ति अर्जित करता है उसको अचल संपत्ति बोलते हैं। चाहे बच्चों के लिए अर्जित की गई हो ये संपत्ति या फिर अपने बुढ़ापे के लिए इस संपत्ति को अर्जित करना हर हर आम आदमी का अधिकार होता है। और वो आम आदमी इसलिए इस संपत्ति को अर्जित करता है कि बुढ़ापा उसका आराम से कटे। लेकिन कुछ भूमाफिया ऐसे होते हैं, कुछ आपराधिक तत्व ऐसे होते हैं जो इन भोले भाले लोगों की जमीन पर गिद्ध दृष्टि जो है जमा के बैठते हैं। ऐसा ही कुछ मामला हुआ है indore से। एक बहुत बड़ा नाम जो कि पूंजीपति है, जो कि गुटखा किंग है और जो एक अब अपराध की राय पर चल पड़ा है, दबंग किशोर बाधवानी की मैं यहां पर बात कर रहा हूं। किशोर बाधवानी एक ऐसा व्यक्ति जिसमें जिसके ऊपर बलात्कार के केस दर्ज हैं, जिसके ऊपर कई ऐसे केस रजिस्टर्ड हैं, चाहे टैक्स चोरी का मामला हो या फिर जमीन हथियाने के कई मामले उस पर रजिस्टर्ड हैं। और इसी पूरे मामले में एक व्यक्ति शिकार हुए हैं, जगदीश पालीवाल जी। जगदीश पालीवाल जी का 4000 स्क्वायर फीट का जो एक चालीस हजार स्क्वायर फीट का एक जो प्लॉट था, उस पर दबंग किशोर बाधवानी ने पूरा कब्जा कर लिया है।
चालीस।
और एक बूढ़ा आदमी जो कि बिल्कुल अपने बुढ़ापे की दहलीज पे है और जो आदमी घर पे बैठ के आराम करना चाहिए उस बुजुर्ग व्यक्ति को, वो आज राजधानी की सड़कों पर न्याय के लिए लड़ाई लड़ते हुए घूम रहे हैं। अकेले व्यक्ति करीब तीन दिनों से राजधानी की सड़कों पर न्याय मांगने के लिए, चाहे वो ईओडब्ल्यू हो या फिर नेता और मंत्रियों के बंगलों की खाक छानने के लिए, एक बुजुर्ग दर दर भटक रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं जगदीश पालीवाल जी। जगदीश पालीवाल जी, आप बताइए कि क्या ये पूरा मामला था और किस तरीके से किशोर बाधवानी ने आपको अपने पूरे जाल में फंसाया?
मैंने ये प्लाट indore विकास प्राधिकरण से 1986 में क्रय किया था हाँ, टेंडर के द्वारा। उसके बाद मैंने, चूंकि मैं indore से करीब 350 किलोमीटर दूर का निवासी था और उस वक्त आवागमन के साधन सीमित थे, इसलिए स्थानीय कार्य करने और भूखंड की देखरेख के लिए मैंने एक अपने परिचित तुलसीदास मनवानी को आम मुख्तियार नियुक्त किया था। चूँकि indore विकास प्राधिकरण के नियमानुसार आवंटित व्यक्ति के अलावा किसी अन्य व्यक्ति के नाम पर लीज डीड नहीं हो सकती है, इसलिए और दूसरा कि जब तक भूखंड पर भवन का निर्माण नहीं हो सक किया जाता है तब तक किसी प्रकार उसे हस्तांतरित नहीं किया जा सकता है। इस बात की एक मन में विश्वास था, ये इस विश्वास के साथ मैंने तुलसीदास मनवानी को आम मुख्तियार नियुक्त किया था। हमारे बीच ऐसा ये था कि
जगदीश जी जगदीश जी, जैसे आपका कहना है कि आप चूँकि indore से दूर रहते हैं और आपको ये चालीस हजार स्क्वायर फीट का प्लॉट मिला था, इस पर क्या बना है अभी बताना चाहेंगे आप?
जी। इस पे डब्ल्यू ओ डब्ल्यू नाम से WOW होटल बना हुआ है, जो करीब नौ दस मंजिल बना हुआ है और उसके ऊपर फर्जी दस्तावेजों के ऊपर बैंकों से करोड़ों रुपए लोन लिया गया है।
बिल्कुल यही यही बात मैं बताना चाहूँगा, हमारे पास दस्तावेज मौजूद हैं और इन दस्तावेजों में स्पष्ट रूप से ये लिखा हुआ है कि अगर indore डेवलपमेंट अथॉरिटी से कोई प्लॉट लिया जाता है तो जब तक भवन निर्माण नहीं होता तब तक उस प्लॉट को ना तो किसी को लीज पे दिया जा सकता है, ना कोई डीड की जा सकती है, जब तक भवन निर्माण ना हो। मैं दोबारा दोहरा रहा हूं, जब तक भवन निर्माण ना हो, ये बात नियमावली में indore, indore विकास प्राधिकरण जो है उन्होंने लिख रखी है। उसके बाद भी, उसके बाद भी ये जो बुजुर्ग हैं इनके साथ में धोखाधड़ी करते हुए इनका प्लॉट सबसे पहले जग, मनवानी के पास पहुंचता है और मनवानी के बाद में इस प्लॉट के मतलानी के पास पहुंचता है और मतलानी के बाद में इस प्लॉट के हिस्से होते हैं बादवानी के पास पहुंच जाता है।
मतलानी वाधवानी
उसके बाद में आनन फानन में ये जो होटल बनाया गया है बा होटल, ये कितने स्क्वायर फीट की जमीन पर बनाया गया है और इसको, इसको, इसको बनाने के पहले क्या आपको बताया गया था?
जी, ये
आप भी उस चूंकि प्लॉट के मालिक, असली मालिक आप हैं।
जी मुझे ये बताया गया था कि अपनी मतलानी से रेशो डील हुई है और उसके अंतर्गत ये इस पे होटल का निर्माण हो रहा है। जब होटल का निर्माण पूरा हो जाएगा तो इसके आपसी जो अनुबंध या एग्रीमेंट बनना है वो उसके बाद बन पाएगा। क्योंकि प्राधिकरण के नियमानुसार जब तक भवन निर्मित नहीं होता है तब तक उसी भी उसके बारे में किसी प्रकार की ये अनुबंध नहीं किया जा सकता। इसलिए और ये कहा गया है कि भाई होटल का निर्माण अपने ही प्लाट पे हो रहा है, अतः चिंता की कोई बात नहीं है। ये इस विश्वास के साथ और प्राधिकरण के नियमा नियमों के अनुसार कब मैं निश्चिंत था। दूसरा ये कि नगर निगम में आज भी उक्त भूखंड जगदीश पालीवाल के नाम पर ही दर्ज है। ये
बहुत बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात कर रहे हैं आप पालीवाल जी। और मैं अभी आपको कुछ डॉक्यूमेंट दिखाने जा रहा हूं। वो डॉक्यूमेंट indore विकास प्राधिकरण के 23 जून 1986 के वो डॉक्यूमेंट हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूं। और इन डॉक्यूमेंट में स्पष्ट रूप से जगदीश पालीवाल जी को ये जो भूखंड है ये आवंटित किया गया था। उसके बाद एक और मैं आपको वो दिखा रहा हूं कि indore विकास प्राधिकरण ने किस तरीके से अपने नियमों को धताते बताते अपने नियमों को शिथिल करते हुए जगदीश मनवानी को एक प्रमाण पत्र जारी किया, जिसके बाद में इस होटल का निर्माण शुरू हुआ।
गिरीश मतलानी
गिरीश मतलानी मतलानी जो हैं उन्होंने उनको ये उन्होंने आवेद ये जो प्रमाण पत्र है ये उनको आवंटन प्रमाण पत्र उनको जारी किया है।
आवण
तो पूरे मामले को अगर देखा जाए तो इस पूरे मामले में नियमों को दरकिनार किया गया है। अगर हम नियमों की बात करें तो यहाँ पर धन बल बाहुबल की बात की गई है। इस पूरे मामले में जब आपने शिकायत की, आपने कई एजेंसियों को भी, जांच एजेंसियों की शिकायत की, तो क्या वहां पे हुआ और उसका क्या रिजल्ट आया?
हर जगह उन्होंने अपने धन बल और बाहुबल के बल पर सब जगह मतलब जो स्पष्ट प्रथम दृष्टया में स्पष्ट नज़र आ रहा है कि एक ही भूखंड का एक ही आवंटन क्रमांक से एक ही दिनांक में उसी भूखंड के दो आदमियों को कैसे आवंटित हो सकता है, ये दस्तावेजी प्रूफ।
बिल्कुल बिल्कुल बड़ी बात है कि एक ही भूखंड के एक ही भूखंड का जो नाम है, एक ही भूखंड का जो नंबर है, एक ही भूखंड का जो क्रमांक है, वो दो आदमियों को आप कैसे, ये वो दोनों डॉक्यूमेंट हैं जो बताते हैं कि indore विकास प्राधिकरण ने कितना बड़ा घोटाला किया है।
क्रमांक।
और indore का जाना माना नाम है किशोर वाधवानी, जिनको गुटखा किंग से नाम से भी जाने जाता है वो। उसके अलावा वो एक मीडिया हाउस के मालिक हैं। उसके अलावा उन पर कई ऐसे केस हैं, हमारे भोपाल में भी कई थानों में उन पर केस रजिस्टर्ड हैं, चाहे टैक्स चोरी का हो या बलात्कार का केस, इतने संगीन आरोप उन पर लगे हुए हैं। अभी कुछ दिन पहले वो जेल से छूटे हैं, लेकिन किशोर वाधवानी की गुंडागर्दी जो है वो बिल्कुल थमने का नाम नहीं ले रही है। और इस बार शिकार हुए हैं जग, भागीरथ पालीवाल जी, जगदीश प्रसाद पालीवाल जी।
जगदीश।
पालीवाल जी, आपने एक और बात हमें बताई थी कि आपको गुंडों ने भी धमकाया, आपके घर भी गुंडे पहुंचे।
जी हाँ, दो दो तीन तीन बार आ चुके हैं और धमकी के तुम इस बारे में अपना केस वापस ले लो, अन्यथा तुम्हें तुम्हारा वो हाल करेंगे कि तुम्हारे पूरे परिवार का पता नामो निशान दिखाई नहीं देगा। इसके अलावा उन्होंने हमारे खिलाफ किशोर वाधवानी के द्वारा एक गैंग संचालित होती है, जिसने यहाँ के एक वकील और कुछ पूरा गिरोह सक्रिय है, जो उनके खिलाफ जाने वाले व्यक्ति के खिलाफ झूठे केस दर्ज करवाकर उन्हें उनके अखबार में दबंग दुनिया अखबार के अंदर मुख्य पृष्ठ पर छापकर उन्हें भयभीत करके उनको डराकर उनको ब्लैकमेल करते हैं, उनसे अड़ीबाजी करते हैं, उन उनसे उनका मनचाहा काम करने के लिए मजबूर कर देते हैं। ऐसा ही उन्होंने हमारे साथ किया। उन्होंने हमारे मेरे और मेरे सहयोगी मित्र निखिल अग्रवाल के खिलाफ तीन तीन एफ I R Bhopal में दर्ज करवाई, जबकि हम रहने वाले indore के हैं। और जिस व्यक्ति ने, अजय सिसोदिया नाम का व्यक्ति है जो उनका मार्केटिंग मैनेजर है, उसने हमारे ऊपर आरोप लगाया कि जगदीश पालीवाल और निखिल अग्रवाल एक लड़की को लेकर आए हैं और उन्होंने मुझे गोविंदपुरा सब्जी मंडी में रोककर गाड़ी में बिठाकर ज़बरदस्ती मुझसे चालीस हज़ार रुपये नकद छीन लिए और दस चेक
बिल्कुल ये सोचने वाली बात है कि एक बुजुर्ग जो है वो इस तरीके की उस पर इल्ज़ाम लगाए जाएं, तो बिल्कुल सच बात जो है वो सामने आती ही है। लेकिन एक बात सबसे बड़ी बात है कि एक बुजुर्ग अपने हक की लड़ाई के लिए आज दर दर भटक रहा है और किशोर जो बाधवानी है उन जैसे गुंडे अपने घर पर बैठकर अपने पालतू, जो उनके पालतू गुंडे हैं उनसे ऐसे लोगों को परेशान करवा रहे हैं। पूरी खबर में बस इतना ही। अगली खबर के लिए बने रहिए हमारे साथ। स्वदेश न्यूज़ पे खबरों का सिलसिला जारी है।